जय हिंद और नमस्कार प्यारे विद्यार्थी मित्रों व अन्य दर्शकों, growthmountupsc की इस Hypothesis श्रृंखला में मैं Dhruv Jani आप सबका स्वागत करता हूं। इस श्रृंखला का मुख्य उद्देश्य सामान्य अध्ययन के जो स्टैटिक विषय है, जो अलग-अलग विषय है, उनकी तैयारी करना है, उनका गहरा अध्ययन करना है। और इस श्रृंखला के तहत फिलहाल हम लोग world history को देख रहे हैं। World history को बहुत ही व्यापक रूप से हमने देखा। यह हमारा बीसवां लेक्चर रहेगा और अगले लेक्चरों में हमने कई सारी प्राचीन सभ्यताएं देखी, जिसमें इजिप्ट से शुरू करके हमने चीन तक की जो यात्रा है वो शामिल कर ली। हालांकि उसमें सिंधु खीण के बारे में अभी हमने चर्चा नहीं की, क्योंकि सिंधु खीण भारत का, भारत के इतिहास में एक बहुत ही बड़ा विषय है, बहुत ही बड़ा खंड है। और भारत के साथ साथ जब हम गुजरात के इतिहास की बात करेंगे ग्रोथमाउंट जीपीएससी में, तो वहाँ भी उसकी व्यापक रूप से चर्चा करेंगे। प्लस आज के अगर लेक्चर की बात करें, आज के इस उपाख्यान की बात करें, तो रोमन सभ्यता, हमने पिछले उपाख्यानों में, अ, ग्रीस की सभ्यता के बारे में बहुत ही अच्छा अध्ययन किया था, इसे व्यापक रूप में समझा, क्योंकि ग्रीस की सभ्यता अपने आप में ही एक अति महत्वपूर्ण सभ्यता है। तो इस, अ, उपाख्यान के तहत, आज के इस उपाख्यान के तहत हम लोग रोमन सभ्यता के बारे में देखेंगे। वही रोमन सभ्यता जिसमें कहा जाता है कि ग्रीस सभ्यता के जो गुण थे, उनके जो मूल्य थे, वे सारे आए रोमन सभ्यता में, और रोमन सभ्यता से जो सारे मूल्य है वे आज के आधुनिक यूरोप के, अ, इतिहास में आए या यूरोप के समाज में आए। तो ये नेक्सस है, बहुत ही अच्छा नेक्सस है, थोड़ा पेचीदा है, मगर अगर इसे हम अच्छी तरह से समझे तो बहुत ही सिंपल सा है। बहुत ही अच्छा कल्चर रहा है रोमन सभ्यता का, साथ ही में रोमन सभ्यता का बहुत ही अच्छा इतिहास भी रहा है। तो आज इस उपाख्यान के जरिए मात्र हम लोग इंट्रोडक्शन लेंगे, हम लोग मात्र परिचय की बात करेंगे। फिर अगले, अ, उपाख्यानों से रोमन सभ्यता के बारे में जो हम ब्लूप्रिंट के तहत विश्व की जो प्राचीन सभ्यताओं को हम लोग पढ़ रहे हैं उसको पढ़ने का, अ, जो है उसके पढ़ने की शुरुआत करेंगे। जैसे आमतौर पे हम लोग प्रजा को देखते हैं पहले ब्रीफ में, फिर उसके बाद वहाँ के समाज के बारे में देखते हैं, फिर उसके बाद वहाँ की पॉलिटिकल history देखते हैं, पॉलिटिकल history के बाद वहाँ की इकोनॉमी, आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, अ, इत्यादि चीज़ों के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ भी सेम मॉडल्स ऑपरेंडी से जाएंगे, मगर फिलहाल इस उपाख्यान में हम लोग मात्र और मात्र इसका परिचय लेंगे, क्योंकि बहुत ही अच्छी सभ्यता है, बहुत ही रिच सभ्यता है और कई सारे मूल्य जो आज के दिन भी, अ, जो हम लोग, अ, अ, हमारे, हमारे एवरीडे लाइफ में जिसको यूज़ करते हैं वो दरअसल रोमन सभ्यता से निकल कर हमारे सामने आए हैं। तो शुरू करेंगे आज की चर्चा।
देखिए, यहाँ Rome की सभ्यता से हमें शुरू करना है और जैसे मैंने आपको बताया कि Rome की सभ्यता के जो मूल्य थे वे ग्रीस की सभ्यता से आए और आज के जो यूरोप की सभ्यता के मूल्य है वो दरअसल रोमन सभ्यता से आए, ऐसा कहा जाता है। प्लस Rome यानी कि आज का Italy, जो कि कैथोलिक्स का आज का गढ़ माना जाता है, उसका उद्गम स्थान माना जाता है। उनके जो ऑफिशियल पॉप होते हैं, जो धर्म प्रमुख होते हैं, धर्म गुरु होते हैं, उनका निवास स्थान भी यहाँ Rome के Italy में ही आया हुआ है। तो देखेंगे यह पूरी चर्चा। आज के दिन Italy को बहुत ही विकसित और समृद्ध राष्ट्र माना जाता है। हालांकि कोरोना महामारी के कारण Italy में बहुत ही भारी मात्रा में नुकसानी हुई। अर्थतंत्र की तो नुकसानी हुई हुई, मगर मनुष्यों की नुकसानी हुई, जो मानव संसाधन थे उनकी नुकसानी हुई, क्योंकि कहा जाता है कि Italy में एल्डरली पॉपुलेशन थोड़ा ज़्यादा है और कुछ लापरवाही की वजह से वहाँ जो पेंडेमिक था वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और काफ़ी सारी जो ताराजी है वो वहाँ सर्जी गई है। मगर अपार्ट फ्रॉम that वो आज का हमारा टॉपिक नहीं है। आज का हमारा टॉपिक मात्र और मात्र उनके बीज देखने हैं कि कितनी पुरानी वो आज की Rome की सभ्यता है। तो शुरू करेंगे। देखिए, Rome की सभ्यता विश्व की प्राचीन संस्कृतियों में जैसे आमतौर पे हम लोग मानते हैं कि जो ग्रीस की सभ्यता थी, ग्रीस की सभ्यता उसने पूरे विश्व को कला व स्थापत्य के मूल्य दिए। वहीं जो आज की हमारी जो केंद्रित, जिसके ऊपर आज की चर्चा हमारी केंद्रित है, वो Rome की जो सभ्यता है, यह सभ्यता ने पूरे विश्व को कानून व व्यवस्था दी। जब अंग्रेज भारत में आए लगभग लगभग सत्रहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में, उसकी शुरुआत में, तो यहाँ के जो लोग थे, भारत का जो मानव संसाधन था वो बहुत ही गरीब था। गरीब तो था ही, मगर साथ ही में अशिक्षित था। उस समय अंग्रेज जो थे वे बहुत ही अच्छी मात्रा में शिक्षित माने जाते थे। उन लोगों को कानून का ज्ञान था, कानून यानी कि लॉ, ठीक है। वहाँ पार्लियामेंट जो है वो कार्यरत भी थी उस समय भी, भले ही वहाँ राजाशाही थी मगर वहाँ की संसद जो है वो कार्यरत थी। तो ये सारे जो गुण है वे दरअसल यूरोपियन प्रजा में यहीं से आए हैं, रोमन सभ्यता से आए हैं। कहने का तात्पर्य यह है और हमें यही समझना है कि जो ब्रिटिश अपने साथ यहाँ लेके आए थे, प्लस ब्रिटिश यहाँ कुछ जो कुछ रख के भी गए हमारे लिए, जो जिसका उपयोग आज भी हम लोग करते हैं। अगर कानून की बात करें तो नब्बे फीसदी से अधिक कानून जो है वे हम लोग ब्रिटिशरों के ही यूज करते हैं, कुछ कुछ उसमें अमेंडमेंट करके। तो ये सारी जो विरासत है वो दरअसल यहाँ से निकली है, ये इसका उद्गम स्थान है, ओरिजिन।
पहली नज़र में भले ही हमें देख के अंग्रेजों का लगे या अन्य कोई यूरोपियन प्रजाति का लगे, मगर वास्तव में वो मूल्य, वो गुण यूरोपियन प्रजाति में भी यहाँ रोमन साम्राज्य से आए, रोम की प्रजा से आए। तो हमें याद रखना है, जैसे विश्व में ग्रीस की संस्कृति जैसे कला वो स्थापत्य और उसके साथ साथ तत्वज्ञान के क्षेत्र में बहुत ही आगे है और कहा जाता है कि सारे विश्व को इन्हीं संस्कृति में से ये गुण प्राप्त हुए हैं। वैसे ही कानून व्यवस्था, कानून व व्यवस्था यानी कि लॉ एंड ऑर्डर की जो बात है वो दरअसल पूरे विश्व ने यहाँ रोम से सीखी है या Italy से सीखी है। तो ये बात है। आगे देखें तो हमारे पास एक स्मार्ट आर्ट मौजूद है जिसमें पश्चिमी संस्कृति के हमें वाली दिए हुए हैं, यानी कि उनके माँ बाप की चर्चा की गई है पश्चिमी संस्कृति के। पश्चिमी संस्कृति में सारे पश्चिम की संस्कृति का समावेशन होता है, चाहे वो यूरोप की हो, चाहे वो ब्रिटिश की हो, चाहे वो फ्रेंच की हो, सारी पश्चिम संस्कृति की बात है। तो यहाँ दो भागों में उनके माँ बाप को विभाजित किया गया। कहा जाता है कि ग्रीस की संस्कृति माता है, ग्रीस कल्चर। वहीं सारी पश्चिम संस्कृति के जो पिता तुल्य है वो है रोमन, रोमन कल्चर। और वैसे भी जो इतिहास के शौकीन है, जो जिन लोगों को इतिहास पसंद है, इतिहास पढ़ना चाहते हैं, वो रोमन कल्चर से वाकिफ होंगे। और अगर फिल्मों की बात करें, मनोरंजन की दृष्टि से देखें तो काफ़ी सारी फिल्में ऐसी है, काफ़ी सारी वेब सीरीज ऐसी है कि जो रोमन कल्चर के ऊपर बनी हो, रोमन कल्चर उसका एक मुख्य विषय हो। ठीक है, तो बहुत ही रिच कल्चर था। फिर धीरे धीरे जैसे हमने आपको बताया कि यहीं से ही जो है कैथोलिक जो जो ईसाई धर्म था उसका धीरे धीरे प्रोपोगेशन होना शुरू हुआ और आज ये कैथोलिक का एक जो है हेडक्वार्टर समान, एक पावर हाउस समान स्थान बन गया है। साथ ही में यहाँ देखना है कि उसमें ईसाई धर्म वो कानून द्वारा व्यवस्थित किया। जो सभ्यता, जो विरासत ग्रीस से मिली थी, उसमें रोमन लोगों ने क्या किया, पहले तो ईसाई धर्म का तत्व उसमें डाला, ठीक है, क्रिश्चियनिटी उसमें इन्वॉल्व की, साथ ही में कानून द्वारा व्यवस्थित किया। तो यहाँ से गवर्नेंस के लिए कानूनों की शुरुआत, अगर हम बोले गवर्नेंस के लिए कानूनों की शुरुआत, तो वो रोम ने की थी। जैसे आजकल विश्व के सारे राष्ट्रों की जो सरकारें हैं वो आमतौर पे आज कानूनों का सहारा लेती है अच्छे शासन के लिए, सुशासन के लिए। तो ये शुरुआत दरअसल रोम के द्वारा हुई थी, तो ये तत्व हमें रोम ने दिया था, ये बात हमें याद रखनी है। फिर उसके बाद अगर आगे देखें तो यहाँ भाषा की बात हुई है कि यूरोप की भाषाओं की जननी लैटिन भाषा Rome की भेंट है। लैटिन भाषा हमने कई बार नाम सुना है। एक लैटिन होता है यूरोप के बारे में और एक लैटिन होता है अमेरिका के बारे में। तो यहाँ दोनों के बीच में भेद हमें समझना है। अमेरिका का जो लैटिन है वो मात्र और मात्र साउथ को रिकॉग्नाइज करता है, साउथ अमेरिका को रिकॉग्नाइज करता है। वहीं जो यहाँ यूरोप का जो लैटिन है, ये लैटिन दरअसल हमें लैटिनियम प्रदेश के बारे में वाकिफ करवाता है। लैटिनियम प्रदेश, आज के Rome का जो आसपास का प्रदेश है उसे लैटिनियम प्रदेश कहा जाता था। और वहीं जो भाषा बोली जाती, जिस भाषा का प्रयोग इस पूरे प्रदेश में होता, प्रदेश विशेष में होता, उसे लैटिन भाषा कहा जाता था। Rome का इतिहास यानी Italy का इतिहास, वो जिक्र हमने किया। Rome का इतिहास यानी Italy का इतिहास, और आज के दिन तो Rome का जो पाटनगर है, Rome की राजधानी ही अपने आप में Italy है। महाकवि वर्जिल के मुताबिक here is eternal spring, here is eternal spring. Virgil बहुत ही महान कवि थे यूरोप के, और उनके द्वारा Italy की प्रशंसा करते हुए, Rome की प्रशंसा करते हुए यह वाक्य निकला है कि यहाँ सदा स्प्रिंग ही हमें देखने को मिलती है, यानी कि here there is continuous flowering. ठीक है, ये भूमि ही कुछ ऐसी है, ऐसा जिक्र वो करना चाहते हैं, ऐसा हमें लग रहा है। साथ ही भूमध्य समुद्र के पूरे विस्तार में Italy का स्थान मध्य में है। भूमध्य समुद्र के पूरे विस्तार में, मेडिटेरेनियन सी के पूरे विस्तार में Italy is in the middle part. Alps पर्वत श्रृंखला Italy को यूरोप की मध्य भूमि से अलग करती है, तो ये बात हमारे लिए जाननी थोड़ी ज़रूरी है। आल्प्स माउंटेन रेंज जो यूरोप में एक बड़ी पर्वत श्रृंखलाओं में जिनकी गिनती की जाती है, वैसे एंडीज भी है मगर आल्प्स भी बहुत ही अच्छी है, कई सारे राष्ट्रों में फैली हुई है, चाहे वो स्विट्जरलैंड हो या Italy हो। तो कहा जाता है कि यह जो आल्प्स की पर्वत श्रृंखला है वही Italy को यूरोप की मुख्य भूमि के साथ जुड़ने से रोकती है, उसे अलग करती है भौगोलिक दृष्टि से। तो ये बात रही भूगोल की। साथ ही Italy की भूमि दो हिस्सों में विभाजित है, जिसके दो हिस्से कुछ इस प्रकार है। प्रथम है मुख्य भूमि और दूसरा है द्वीपकल्प यानी कि पेनिनसुला। और पेनिनसुला में मालूम है कि आमतौर पे जो तीन डायरेक्शन से समुद्र को, समुद्र के द्वारा घिरा हुआ हो उसे पेनिनसुला कहते हैं, द्वीपकल्प कहते हैं। इस प्रदेश में से पो नदी निकलती है। पो नामक एक नदी है, ये हमें समझना है। ये अटलास माउंटेन के आजू बाजू से निकलती है।
और आगे जाके पूर्व में चलती है, बहती है, पूर्व में बहती है। कहा जाता है कि लगभग लगभग 360 मील तक यह बहती है, 360 माइल्स तक, और फिर बाद में भूमध्य समुद्र में जाके मिल जाती है। तो यह नदी का भी Italy के ऊपर, Italy के कल्चर के संवर्धन के ऊपर बहुत ही अच्छा प्रभाव माना जाता है। साथ ही ऐसा कहा जाता है कि यह पूरी रिवर सिस्टम है, ये एक अकेली नदी नहीं है, मगर जैसे हम गंगा देखते हैं, ब्रह्मपुत्र देखते हैं या अन्य कोई बड़ी नदी देखते हैं, अगर डाउन साउथ की बात करें तो नर्मदा है, कृष्णा है, कावेरी है, ठीक है। तो ये जो पूरी रिवर सिस्टम डेवलप हुई होती है, ठीक इस तरह ही यहाँ पो नदी की भी पूरी रिवर सिस्टम डेवलप हुई है, रिवर सिस्टम। और ये 360 मील के रास्ते में कई सारी नदियाँ इस पो नदी में मिल जाती है, छोटे नदी नाले सारे यह नदी में मिल जाते हैं और इस नदी को बड़ा बना देते हैं। अगर आगे देखें तो कहा जाता है कि ग्रीस की तुलना में Italy को समुद्र तट लंबा मिला है, वो व्यवस्थित मिला है, समुद्र तट लंबा वो व्यवस्थित। और ऐसा भी कहा जाता है कि पश्चिम और दक्षिण तट में, यस यहाँ लिखा ही है, पर कई समृद्ध बंदर स्थित है, पश्चिम और दक्षिण यानी कि वेस्ट एंड साउथ का जो कोस्टल एरिया है Italy का वो बहुत ही अच्छा है। यहाँ कई सारे समृद्ध बंदर भी स्थित है और इन्हीं बंदरों से भरपूर प्रमाण में व्यापार होता है और यही व्यापार से Italy में समृद्धि आती है, ठीक है। तो ये इसका कनेक्शन है और समुद्र के साथ इसकी समीपता वो अपने आप में सामुद्रिक साहस, जो साहसिक प्रवृत्तियां हैं उनको प्रोत्साहन देती है, उनको बढ़ावा देती है। साथ ही Italy का सांस्कृतिक और भौतिक विकास हुआ। यस, कल्चरली विकास तो हुआ, मगर साथ ही में अगर इकोनॉमिकली देखें, यहाँ इकोनॉमिकली, भौतिक का मतलब इकोनॉमिकली है, यहाँ भौतिक का मतलब फिजिकली नहीं है, भौतिक का मतलब from the view point of material, तो इकोनॉमिकली ही हुआ। तो दोनों प्रकार से कल्चरल की बात करें या इकोनॉमिकल की बात करें, दोनों प्रकार से Italy का विकास भरपूर मात्रा में हुआ, ऐसा आज के इतिहासकारों के द्वारा जो है सुनिश्चित किया जाता है। साथ ही में इतिहासकारों के द्वारा कुछ विश्लेषण भी होता है और कहते हैं कि थोड़े कारण जवाबदार है, थोड़े कारण जिम्मेदार है कि क्यों Italy का इतना विकास हुआ, जिसमें तीन कारण मुख्य है। सबसे प्रथम है पश्चिम दिशा में अच्छा समुद्र तट, अच्छा समुद्र तट। फिर दूसरा कारण है लंबा समुद्र तट, लंबा समुद्र तट। और साथ ही में तीसरे कारण में कहा जाता है कि समृद्ध बंदर, समृद्ध बंदर। भले ही यहाँ कई सारे कारणों में वर्गीकरण हुआ हो, मगर एक ही मुख्य कारण है कि Italy का स्थान, ठीक है, भूमध्य समुद्र के करीब Italy का स्थान और इसको मिला हुआ बहुत ही अच्छा समुद्र तट, ये दो कारण ही जो है इनफ है Italy की आज की प्रॉस्पेरिटी को जस्टिफाई करने के लिए, उसे एक्सप्लेन करने के लिए। फिर आगे देखें तो कुछ कारण जो जिम्मेदार है इस, इसकी चर्चा हमने कर ली, यहाँ दो तीन कारण में दिए हुए हैं जिसकी चर्चा हमने कर ली। उसके बाद Italy शब्द ओस्कन शब्द वेटिलियू के नाम से उतरा है। पहले वेटिलियू इसे कहा जाता था और ये एक ओस्कन शब्द है। ओस्कन यानी कि एक वहाँ तब समय में बोली जाने वाली भाषा उस यूरोप के इस क्षेत्र में। इस भूमि में से लगभग सभी युग के उस समय प्राप्त हुए हैं। कोई भी युग ऐसा नहीं है, अगर Italy की भूमि की बात करें तो कोई भी युग ऐसा नहीं कि वहां से हमें मनुष्य की हयाती के अवशेष ना मिले हो, चाहे वो प्रागैतिहासिक हो यानी कि प्री हिस्टोरिक हो, चाहे वो हिस्टोरिक में एंशियंट हो, यानी कि आप समझ लीजिए मेटल एज की अगर बात करें तो मेटल एज हो, मेटल एज में ब्रॉन्ज एज हो, कैल्कोलिथिक हो, आयरन एज हो, कोई भी एज हो, हमें Italy में से काफ़ी सारे अवशेष प्राप्त हुए हैं मानव हयाती के। फिर आगे देखें तो अगर प्रजा की बात करें, हमें वहाँ समझनी है कि वहाँ की प्रजा दरअसल कहाँ से आई थी, इसको हमें ट्रेस करना है और उसकी जो प्रजा थी उसका स्वभाव कैसा था वो भी हम लोग यहाँ देखेंगे। रोमन संस्कृति को प्रागैतिहासिक काल में समृद्ध बनाने वाली एट्रुस्कन प्रजा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है एट्रुस्कन प्रजा। हालांकि कहा जाता है कि इनका जो उद्भव है, the origin of this Etruscan tribe is actually not traced till date, अभी पता नहीं चला। Anyone is just not sure about their origin कि वे कहाँ ओरिजिनेट हुए थे, क्या वो वहाँ के ही है, क्या वो वहाँ के मूल वतनी है, क्या वो वहाँ किसी भी और जगह से पलायन करके आए थे, इत्यादि चीज़ों पर अभी कोई अभ्यास नहीं चल रहा। हालांकि अभ्यास चल रहा है मगर कोई कंक्लूजन नहीं आ पा रहा है। उसके बाद उनकी लिपि अभी भी हम लोग समझ नहीं पाए, we are not able to decipher their script too. तो ये स्क्रिप्ट ना समझने की जो बात है वो इस पता चलने की पॉसिबिलिटी के ऊपर पानी फेर देती है। ठीक है, क्योंकि अगर हमें उन लोगों की भाषा थोड़ी बहुत समझ आने लगी तो हम लोग जो कुछ लिखित अवशेष हमें प्राप्त हुए हैं जो थोड़े पौराणिक है, तो हम लोग उसको जो है रीड करके कुछ उसमें से नई इन्फॉर्मेशन निकाल पाते हैं। मगर यहाँ अभी हमें डेसिफर ही करनी है। हालांकि हमारे जो एक्सपर्ट्स है, जो लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट है, वे लोग रात और दिन यह लिपियों को डेसिफर करने के लिए मेहनत कर रहे हैं। As like in the case of our Sindhu valley civilization, जैसे आपको मालूम होना चाहिए कि भारत की जो गर्व समान जो एक प्राचीन सभ्यता थी, सिंधु खींड की सभ्यता या सिंधु जो है civilisation, उसकी जो लिपि है, उसकी जो स्क्रिप्ट है, वो भी आज दिन तक अनडेसिफर्ड है। तो उसके ऊपर भी लिंग्विस्टिक साइंटिस्टों के द्वारा बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही परसिवरेंस के साथ काम हो रहा है, ताकि आगे चलकर हम वो जो है लिपि डेसिफर कर सके, प्लस जो हमें साहित्यिक कुछ अवशेष मिले हैं उसके ऊपर से हम लोग कुछ नई चीज़ उजागर कर सके। तो ठीक यहाँ भी ऐसा ही चल रहा है, जो आगे चलकर हमें कुछ अच्छे समाचार दे सकते हैं। फिर आगे देखें तो कहा जाता है कि एट्रुस्कन प्रजा को समझे बिना रोमन संस्कृति को समझना जो है पॉसिबल नहीं या समझा नहीं जा सकता। तो ये बात यहाँ जो वाक्य लिखा है, ये बात दरअसल इसलिए कही गई है क्योंकि रोमन कल्चर में एट्रुस्कन प्रजा का महत्व समझने वाली यह बात है। ठीक है कि अगर आपको Roman Civilisation समझना है, then you need to undergo then you need to undergo the biography of Etruscan tribes, then only you are able to understand the actual Roman Empire या रोमन कल्चर। तो ये बात है। उसके बाद ग्रीक प्रजा, इस प्रजा को टिसिनोई या टिर्किनोई के नाम से जानते थे। यस, जो ग्रीक के इतिहासकार थे वे थोड़े इन लोगों से जो है उत्सुक थे, थोड़े जिज्ञासु थे। तो ग्रीक इतिहासकार या ग्रीक प्रजा पूरे रोमन एरिया में या पूरे लेटियम एरिया में रहने वाली प्रजा को टिसिनोई या टिर्किनोई से के नाम से जानते थे। वे छोटी छोटी टुकड़ियों में समूह इस प्रदेश में आए थे। यस, ये बात भी सिद्ध हो गई है, हालांकि हमें मालूम नहीं पड़ा कि वो कहाँ से आए, मगर ये सिद्ध हो गया है कि वे प्रोबेबली संभवतः वे बाहर से आए होंगे, साथ ही एक साथ नहीं आए होंगे, मगर over a period of years, over a period of century वे लोग अलग अलग छोटे छोटे समूहों में, छोटी छोटी टुकड़ियों में इस प्रदेश में आके बसे होंगे। साथ ही इतिहास के मुताबिक इस प्रजा ने कई सारे नगरों की स्थापना की। यस, कई सारे नगरों की स्थापना की। कहा जाता है कि लगभग लगभग बारह से पंद्रह नगर इन लोगों ने जो है बनाए थे और ये लोग रहने लगे थे। कुछ नगरों का विकास भी किया। यस, तो फंडामेंटली ये लोग विकास के समर्थन में थे, विकास के समर्थन में।
आगे देखें तो एटूरिया में इस प्रजा ने बारह नगरों का समवाय तंत्र रचा था, यानी कि ए फेडरल ऑफ ट्वेल्व सिटीज। इनमें से एक या दो सिटीज मुखिया के तौर पर थोड़ा अपना कार्य करेंगे, फंक्शन करेंगे, बाकी के सारे as a in the form of state. तो इस तरह कुछ समवाय तंत्र उस जमाने में चलता था एटूरिया नामक इलाके में। यहाँ की शासन व्यवस्था सामंतशाही जैसी थी। यस, सामंतशाही थी, यानी कि फ्यूडलिस्ट, अमीरों का राज था जो बहुत ही बड़ी जो है मात्रा में, बड़ी मात्रा के ज़मीन के मालिक हुआ करते थे, ठीक है। और राजा के साथ भी या किसी भी सत्ता पक्ष के साथ भी उनका बहुत ही नज़दीक का संबंध होता था। इनफैक्ट वे किसी भी शासक के लिम्स माने जाते थे, यानी कि हाथ पैर माने जाते थे, तो इतने करीब थे और इसीलिए उनका राज ही चलता था। प्लस यहाँ ये बात भी देखनी है कि ये जो नगर थे, ये नगर सारे इंडिपेंडेंट थे और इंडिपेंडेंट के साथ सेल्फ रिलायबल थे। चाहे वो खाना उगाने की बात हो, चाहे वो लड़ने की बात हो, किसी भी क्षेत्र में ये जो सारे नगर राज्य थे, वे सारे नगर राज्य अपने आप जो है स्वाधीन थे, वे पराधीन नहीं थे। They were actually self reliable, वे किसी और के ऊपर निर्भर नहीं रहते थे। तो कुल मिलाकर शक्तिशाली नगर राज्य थे। उसके बाद देखें तो ये लोग अंगूर की खेती करते थे, यानी कि ग्रेप्स। तालाब में से नहरों के द्वारा खेत तक पानी पहुंचाया जाता था, कैनाल्स। इतने पूर्व समय में, इतने पहले के समय में इतना व्यवस्थित इरिगेशन होना, यही अपने आप में एक बहुत ही अच्छी बात है और यही इसका डिस्टिंक्ट फीचर कहते हैं। यहाँ की प्रजा सम, समुद्र साहसिक थी, वो हमने बात करी। और ये समुद्र साहसिक का जो कारण है वो है समुद्र के साथ प्रॉक्सिमिटी, या इंग्लिश में ही लिखते हैं proximity with sea, proximity sea. आगे देखें परिणाम, कार्थेज व फिनिशिया के साथ उन्होंने व्यापारी संबंध विकसाए थे या विकसित किए। ये तो स्वाभाविक है, कोई भी देश हो, कोई भी संस्कृति हो, अगर उसको बहुत ही अच्छा समुद्र तट मिले, इतना अच्छा समुद्र तट मिले कि वहाँ कुदरती बंदरगाह भी बना सके, तो बट ऑब्वियस है, यह सामान्य सी बात है कि उसका विदेशी व्यापार बढ़ेगा, विदेशियों के साथ उनका संबंध भी बढ़ेगा, और यह व्यापार बढ़ने से संबंध बढ़ा, और संबंध और व्यापार दोनों बढ़ने से फिर सांस्कृतिक जो है एक्सचेंज, ठीक है, अरस परस की दोनों पक्षों के बीच में जो सांस्कृतिक एक्सचेंज है वो भी शुरू हो जाएगी, which will actually जो है कहते हैं कि which will actually foster their relation, foster their cultural relation. तो ये पूरी बात है। आगे देखें तो उपलब्ध प्राचीन अवशेषों में से हमें लगता है कि लगभग 900 जितने कब्र लेख मिलते हैं। ठीक है, विविध उत्खनन कार्यों के दरमियान यह रोम की बात करें तो लगभग लगभग 900 जितने कब्र लेख हमें मिलते हैं। मगर यहाँ भी एक ही प्रॉब्लम है, सेम प्रॉब्लम है, इनकी जो लिपि है, स्क्रिप्ट इज अनडेसिफर्ड। तो ये एक बहुत ही दुखद बात है। अगर हम इसे डेसिफर कर पाए देन हमारे सामने माहितियों का एक खजाना खुल सकता है और कई सारे ऐसे रहस्य, कई सारी ऐसी माहितियाँ हमें मिल सकती है जिनको लेकर आज हमारी धारणाएं जो है वो गलत भी साबित हो। तो कई सारी चीज़ें हैं, मगर हमारे जैसे मैंने आपको बताया कि लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट है, वे रात दिन मेहनत कर रहे हैं और बहुत ही नज़दीक के भविष्य में हम लोग यह डिसिफर कर पाएंगे, ऐसी हमें आशा है। साथ ही देखें तो यहाँ लोह, कलाई व तांबे के मिश्रण वाली धातुओं का उद्योग खिला था। लोह तो हम समझ गए, कलाई यानी कि टीन, इट्स अ मिक्सचर। तांबा वो भी हम समझ गए कि मिश्रण वाली धातुओं के उद्योग। ठीक है, तो यहाँ मेटलर्जी, यहाँ से हम लोग ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यहाँ की जो मेटलर्जी है ये बहुत ही अच्छे प्रमाण में विकसित हुई होगी। यहाँ की प्रजा के जीवन में धर्म का महत्व विशेष था। हालांकि धर्म था प्राथमिक लेवल का, प्राथमिक आमतौर पे जैसे हम विश्व की अन्य प्राचीन संस्कृति में देखें, जैसे हमने इजिप्ट में देखा, सुमेर में देखा, बेबीलोन में देखा, चीन में देखा, ठीक है, और आखिरी में जो बहुत ही समृद्ध मानी जाती है वैसी ग्रीस की सभ्यता में देखा, तो ठीक वैसे ही यहाँ भी धर्म था, धर्म का प्रभाव भी समाज के ऊपर अच्छा था, मगर वो धर्म प्राथमिक कक्षा का था। आगे देखें तो धीरे धीरे इस प्रजा का पतन हो गया। यस, धीरे धीरे इस प्रजा का पतन हो गया क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि सामंतशाही थी, ठीक है, तो आंतरिक कलेश भी दिन प्रतिदिन बढ़ता गया था इन नगर राज्यों के बीच में, नगर राज्यों के बीच में आंतरिक अशांति, जिसका कारण हुआ वे दुर्बल बनते गए और डिसॉल्व होते गए। यहाँ आंतरिक कारण के साथ, आंतरिक अशांति के साथ एक और भी कारण माना जाता है और ये है बाह्य आक्रमण का, बाह्य आक्रमण। मगर विशेषज्ञों के द्वारा, अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा, महान इतिहासकारों के द्वारा कहा जाता है कि ये दोनों कारण ही जिम्मेदार थे। थोड़े अंश तक बाह्य आक्रमण जिम्मेदार थे और वहीं थोड़े अंश तक इन लोगों का जो आंतरिक कलेश है, आंतरिक जो इन लोगों का संघर्ष है वो भी जिम्मेदार था। तो ये दोनों बात है।
फिर आगे देखें Rome की स्थापना, तो Rome साम्राज्य उद्भव की प्रक्रिया काफी लंबी और धीमी थी। वो तो इसकी साइज देख के ही, इसका कद देख के ही हम लोग मालूम कर सकते हैं, हम लोग निष्कर्ष निकाल सकते हैं। देखिए, अगर भौगोलिक परिस्थिति की बात करें Rome सभ्यता की स्थापना की, तो हमें यहाँ देखना है कि भौगोलिक परिस्थिति कुछ ऐसी थी। देखिए, आज का जो Italy है उसकी पश्चिम बाजू में, आज के Italy के पश्चिम बाजू टाइबर नदी है, टाइबर नदी, और यही नदी के दक्षिण में लेटियम प्रदेश में, जिसका जिक्र मैंने आपको किया, लेटियम प्रदेश में कुल सात पहाड़ियां थी। तो उन सात पहाड़ियों में से जो पेलिस्तीन नाम की एक पहाड़ी थी, पेलिस्तीन हिल, यह पेलिस्तीन हिल के ऊपर Rome की स्थापना हुई। Rome की स्थापना टेक्निकली हमें याद रखना है क्योंकि बहुत ही अहम इंफॉर्मेशन है और भौगोलिक स्थिति की बात करती है कि किस भौगोलिक स्थिति में Rome का, आज के Rome की स्थापना हुई थी। तो ये पूरा सिनेरियो है। फिर उसके बाद देखें तो इस समय ये प्रदेश में लैटिन प्रजा का वसवाट था, ये तो बट ऑब्वियस है। लेटियम प्रदेश में रहने वाली जो प्रजा थी वो दरअसल लैटिन कहलाई। लैटिन प्रजा के द्वारा बोलने वाली जो भाषा थी वो दरअसल लैटिन भाषा कहलाई। इस लैटिन प्रजा का मुख्य व्यवसाय कृषि व पशुपालन था, यानी कि प्राइमरी इकोनॉमी थी। प्राइमरी इकोनॉमी। अभी सरप्लस जो है, एग्रीकल्चरल सरप्लस, वो धीरे-धीरे मिलना शुरू हुआ था। जैसे हमें मालूम है कि शुरुआती समय में हमें एग्रीकल्चरल सरप्लस ही नहीं मिलता था, ठीक है, तो इकोनॉमी की तो बात ही नहीं होती थी। जो उगता था वो खाने पीने में ही खर्च हो जाता था, यानी कि सबसिस्टेंस फार्मिंग था। It was not a surplus farming. मगर धीरे धीरे जैसे मेटल युग आया तो लोह की शोध हुई और लोह की शोध से खेत क्षेत्र में या कृषि में क्रांति आई, ठीक है। तो इसी क्रांति के तहत जो उत्पाद है वो थोड़ी बढ़ने लगी, तो अब सरप्लस रहने लगा, सरप्लस रहने लगा तो धीरे धीरे उसमें से प्राइमरी इकोनॉमी का जन्म हुआ। तो कहने का तात्पर्य यह है कि उस समय Rome में या इस लेटियम प्रदेश की प्रजा में प्राइमरी इकोनॉमी ही चलती थी, वे लोग कृषि और पशुपालन ही करते थे। Rome के नामों को लेकर भी अलग-अलग मान्यताएं हैं, काफ़ी सारी मान्यताएं हैं, मगर एक ठोस मान्यता ये है कि Rome का जो राजा था Romulus, R O M U L A S, यह रोमुलस के नाम पे ही आज का Rome नाम पड़ा है। ये आज की आप समझ लीजिए कि यूनिवर्सली एक्सेप्टेड यह मान्यता है। प्लस अगर अन्य कोई पॉसिबिलिटी को देखें तो जो ग्रीक इतिहासकार रहे, ग्रीक इतिहासकार हमें मालूम है कि ग्रीक की प्रजा ने हमें काफ़ी सारे इतिहासकार दिए, काफ़ी सारे तत्वचिंतक दिए, काफ़ी सारे इन शॉर्ट स्कॉलर्स दिए। तो इन स्कॉलरों के द्वारा, इन हिस्टोरियंस के द्वारा रोम के नाम को लेकर काफ़ी सारी कथाएँ, काफ़ी कथाएँ प्रचलित बनी थी, काफ़ी कथाएँ प्रचलित बनी थी, जिसमें से कुछ प्रैक्टिकल्स थी और कुछ जो है वो देख के ही लगती थी कि यह पौराणिक या मिथ हो सकती है। फिर उसके बाद यहाँ देखें तो जे डब्ल्यू दुरांत के द्वारा यहाँ कहा जाता है कि रोम जो है वो रोम के ऊपर ईसा पूर्व 390 में आई थिंक बाह्य आक्रमण हुआ, गोल प्रजा ने आक्रमण किया। यहाँ ईसा पूर्व है 390 में गोल प्रजा ने आक्रमण किया। ये गोल प्रजा बहुत ही आक्रामक थी और इन्होंने Italy के ऊपर भी बहुत ही नुकसान किया। गोल प्रजा Italy को नुकसान, Italy यानी कि रोम, ठीक है। वहां जो भी कोई विकास हुआ था, जो भी कोई समृद्धि थी, वे इनके खिलाफ थे और सारी चीजों को नष्ट करना चाहते थे। तो ये गोल प्रजा का मंसूबा था। फिर बाद में कहा जाता है कि ईसा पूर्व 510 तक सात राजाओं ने राज किया, जिसमें से जो राजा रोमुलस थे वे प्रथम माने जाते हैं और इसे ही स्थापक भी माने जाते हैं रोम के, स्थापक रोम के। और यहीं से रोम नाम निकला, ये भी मान्यता प्रचलित है, वो हमने देखा। फिर उसके बाद ईसा पूर्व 509 में आखिरी राजा को पदभ्रष्ट किया गया, वह लोकतंत्र की स्थापना की गई। लोकतंत्र देखिए ये कितने पहले की बात है। आज भी हमारा जो भारत का पड़ोसी राज्य है म्यांमार, वहां लोकतंत्र व्यवस्थित रूप से प्रस्थापित नहीं हो पाया आज दिन तक, 21वीं सदी में, 21वीं सदी के 21वें वर्ष में। मगर फिर भी यहाँ अगर देखें तो ईसा पूर्व 509 में, ईसा पूर्व 509 यानी कि आज से 2500-2600 वर्ष के पूर्व यहाँ लोकतंत्र के मूल्यों को प्रस्थापित किया गया था। ये बात ठीक है कि वे चले नहीं चले, मगर यहाँ एक प्रयत्न जरूर हुआ था, ये बात हमें माननी पड़ेगी। रोम की प्रजा ने राजा को पद को नाबूद कर दिया। Yes, they actually vanished monarchy, And they introduced democracy. राजा की जगह दो काउंसिल को निर्वाचित किया गया और यह निर्वाचन प्रतिवर्ष होता था, प्रति वर्ष लोगों के द्वारा ही निर्वाचन किया जाता था ये दो सभ्यों का। वो हमने देख लिया। इस समय को, इस समय का रोमन समाज गरीब व कृषक, ये हमें नहीं समझना है, हमें पहले तो ये देखना है, यहाँ थोड़ी मिस्टेक हो गई है, दो भागों में विभाजित था, हमें मात्र यही देखना है। जिसमें से पहला भाग था प्लेबियम, प्लेबियम, और दूसरा भाग था पेट्रिशियन, पेट्रिशियन, ठीक है, जिसमें से प्लेबियम जो था वो गरीब व कृषक था, गरीब कृषक। वहीं पेट्रिशियन जो था वो अमीर था या इलिट क्लास हम लोग कह सकते हैं। और काफी अन्याय भी होता था प्लेबियम के साथ, जो अन्याय आज हम लोग देखते हैं आमतौर पे कि कोई गरीब आदमी हो, कोई दुर्बल आदमी हो, जिस उसके साथ जो अन्याय होता है वही अन्याय उस समय के बहुत ही पूर्व समय के रोमन समाज में भी देखने को मिलता था। और आमतौर पे इन लोगों का, इन लोगों के साथ अन्याय होता था, इन लोगों को अत्याचारों का, अ, जो है भोग बनना पड़ता था। साथ ही देखें तो वही प्लेबियन कोई अधिकार नहीं मिले थे। यस, ये अधिकार चुनावी है, निर्वाचन करने के, निर्वाचन करने के अधिकार जो पेट्रिशियन को मिले थे, क्योंकि वो उमराव वर्ग था, इलाइट वर्ग था, अमीर था, मगर प्लेबियम को नहीं मिले थे क्योंकि यहाँ आमतौर पे कृषक ही थे, कृषक नहीं थे तो गरीब थे। विधानसभा में मात्र पेट्रिशियनों को ही प्रतिनिधित्व था। यस, इलेक्टोरेट तो नहीं था, मगर साथ ही में प्रतिनिधित्व भी प्लेबियन का वहाँ की विधानसभा में, विधायिका में नहीं था, जो कि कानूनों को गढ़ने का काम आमतौर पर करती है। रोम का शुरुआती तंत्र बाह्य रूप से लोकतांत्रिक जरूर था, मगर अगर वास्तविक रूप से देखें तो उमराव शाही था। इसका बाह्य जो आउटलुक था वो भले ही लोकतंत्र था, भले ही इन लोगों ने राजा को निकाल दिया हो, दो काउंसिल को निर्वाचित किया हो, मगर जो वर्ग संघर्ष था दो वर्गों के बीच में, जो असंतुलितता थी, जो इनइक्वालिटी थी, वो दरअसल उमराव शाही के ही एलिमेंट थे, उनके ही तत्व थे। तो यहाँ इतिहासकारों के द्वारा, विद्वानों के द्वारा ऐसा निष्कर्ष निकाला जाता है कि भले ही बाहर से देख के में लगे कि उन लोगों ने लोकतंत्र की स्थापना की, बहुत ही पहले समय में स्थापना की, मगर वास्तविकता में उन लोगों की जो नीति थी या उन लोगों का जो शासन तंत्र था वो उमराव शाही था या फ्यूडलिस्ट था।
आगे देखें तो विधानसभा के द्वारा कानून गढ़ा जाता था, वो तो बट ऑब्वियस बात है, विधानसभा कहते ही इसे जिस गृह में विधि का निर्माण होता है, कानून या विधि कह लीजिए। आपातकालीन समय में तानाशाह की नियुक्ति करी जाती थी। यस, आपातकालीन समय में जब लेजिस्लेटिव असेंबली अच्छी तरीके से काम न कर सके, in that case dictator was used to be appointed, और ये लगभग लगभग छः महीने तक नियुक्त रहता था। इस समय में रोम समाज में कुटुंब का मुख्य पिता था, यानी कि पैट्रियर्कल सिस्टम थी, पैट्रियर्कल सिस्टम ऑफ फैमिली। आगे देखें, दो वर्गों के बीच में किसी तरह का संबंध नहीं बांधा जाता था। ये दो वर्ग प्लेबियम और पेट्रिशियन की बात कर रहे हैं, क्योंकि संघर्ष ही इतना था कि दोनों के बीच में कोई कल्चरल टाइज जो है बने, रिलेशंस बढ़े, वो कोई शक्यता ही मौजूद नहीं थी। रोमन समाज में गुलामी प्रथा प्रचलित थी। और मैं एक बात आपको बता दूं कि एज लाइक बेबीलोन के लोगों की तरह, एज लाइक सुमेर के लोगों की तरह, यहाँ की प्रजा भी गुलामों के प्रति बहुत ही दुराचारी थी, दुराचारी और बहुत ही दुख देते थे यहाँ के लोग गुलामों को। गुलामों को अच्छी तरीके से नहीं रखा जाता था। फिर उसके बाद देखें, मनोरंजन हेतु व्यक्तियों के बीच में संघर्ष करवाया जाता था। यस, व्यक्तियों के बीच में संघर्ष, जिसे रेसलिंग कहते हैं हम, और उसमें से जो मिलता आनंद है जिसे विकृत आनंद कहा जाता है। तो यहाँ की जो प्रजा थी ये विकृत आनंद की शौकीन थी और ऐसे ही आनंद वे लेते थे। पशुओं का संघर्ष भी होता था। यस, और ये संघर्ष बहुत ही ब्लडी होता था। कहने के लिए संघर्ष नहीं था, कहने के लिए मात्र संघर्ष नहीं था, मगर जो है वास्तविकता में ये लोग बहुत ही क्रूर संघर्ष करते थे और उसको देख के जो लोग थे वे मनोरंजन करते थे। इस प्रकार के दंगलों को विश्व के इतिहास में ग्लेडिएटर, ग्लेडिएटोरियल शोज कहा जाता है, ग्लेडिएटोरियल शोज। और यहाँ यह भी बात है कि यहाँ नीचे ही लिखा है, आप जो है पढ़ सकते हैं। कहा जाता है कि रोम की नाटकशाला की कुर्सी पर अत्तर लगाया जाता ताकि लहू की दुर्गंध को रोका जा सके। वहाँ के जो थिएटर्स थे वे इतने ब्लडी रहते थे क्योंकि वे लोग ऐसे खेलों में ही मनोरंजन का अनुभव करते थे, तो ऐसे खेल यहाँ एक्सटेंसिवली खेले जाते थे। तो पूरा जो थिएटर है वो इतना ब्लडी रहता था कि यह थिएटर की, थिएटर्स की सीट्स के ऊपर परफ्यूम लगाया जाता था, अत्तर लगाया जाता था, ताकि लहू की बदबू ना आए और वहाँ बैठा जा सके, वहाँ से ये जो संघर्ष है वो देखे जा सके। तो इतना भयंकर, अ, जो है, अ, खेल ये लोग खेलते थे अपने मनोरंजन के लिए। साथ ही रोम नागरिक गुलामों के ऊपर काफी अत्याचार करते थे, जिसका जिक्र मैंने आपको कर दिया। इस प्रजा का धर्म प्राचीन संस्कृतियों जैसा ही था, यानी कि प्राइमरी। जादू का प्रभाव था, धर्मगुरुओं का प्रभाव था, धर्मगुरुओं का। आमतौर पे जो हमने मुद्दे देखे हैं विश्व की अलग प्राचीन सभ्यताओं में, वैसे ही मुद्दे यहाँ हमें देखने को मिलते हैं का प्रभुत्व। आगे देखें, देव-देवियों को बलि भी चढ़ाए जाते थे और यहाँ कभी-कभी मानव बलि भी चढ़ाए जाते थे। कुल मिला के वहाँ का जो समाज था वो थोड़ा क्रूर था। बिगिनिंग का जो पीरियड था, इनिशियल जो समाज था, हम उसकी बात कर रहे हैं। फिर आगे चलकर वे बहुत ही अच्छे डिसिप्लिन्ड हो गए, वे बहुत ही अच्छे, अ, अ, जो है आप समझ लीजिए संस्कारी हो गए, मगर उसमें बहुत ही देरी लग गई। ये पहले की जो बात है, यहाँ पहला, पहले ये लोग बहुत ही क्रूर थे और बहुत ही प्राथमिक कक्षा के मानवी थे। आगे देखें तो प्रत्येक नगरों का स्वतंत्र देव था, जो आमतौर पे हमें अन्य प्राचीन संस्कृतियों में देख, देखने को मिलता है, चाहे वो इजिप्ट हो, चाहे वो बेबीलोन हो, चाहे वो चीन हो, ठीक है। जितने नगर राज्य उनके अपने स्वतंत्र देव। और कहीं-कहीं तो हमने ये भी देखा है, कहीं-कहीं प्राचीन सभ्यताओं में हमने तो ये भी देखा है कि जितने कुटुंब उतने देव, ठीक है। तो कुछ वैसी ही प्रथा यहाँ प्रचलित थी। इस प्रकार के देव प्रचलित थे। पाक का देव, पाक यानी कि इल्ड की बात हो रही है यहाँ, फसल की, फसल, इल्ड। देव सटनेस, आकाश का देव आईओएसिस या आईओविस आप कह सकते हैं, पृथ्वी का देव टिल्लस, युद्ध का देव मंगल और पूर्व पश्चिमामुख वाले सूर्य देव, ठीक है। तो इतने सारे देव थे जो थोड़े प्रचलित थे, बाकी तो अलग-अलग नगरों के अपने अलग-अलग स्वतंत्र देव थे, मगर ये सारे कॉमन देव थे जिनके ऊपर अधिकांश समाज की आस्था टिकी हुई थी। तो ये थोड़े हमारे लिए थोड़े महत्वपूर्ण है। आगे देखें तो एट्रुस्कन राजवियों के अमल दौरान रोम में स्थापत्य कला का विकास हुआ। Architecture, architecture flourished during the reign of Etruscan kings, जिसमें फोरम यानी कि गटर योजना, जो आज हम ड्रेनेज के नाम से भी जानते हैं, ड्रेनेज तो नहीं कहते मगर सीवेज कह सकते हैं।
फिर उसके बाद कला का विकास हुआ, यानी कि आर्ट। सर्कस मैक्सिमस, यह एक विशाल इमारत है, इमारत जिसमें नाटकशाला भी है और कई सारी चीजें हैं, यानी कि एक प्रकार का कॉम्प्लेक्स है, एक प्रकार का एंटरटेनमेंट कॉम्प्लेक्स है, वो भी बना था। फिर साथ ही में कैपिटोलाइन, यानी कि रोम के कैपिटल में बड़ी बिल्डिंग, बड़ी बिल्डिंग यानी कि बड़ी इमारत, या आज का हम कह सकते हैं बहुमाली, मल्टी स्टोरेज जो बिल्डिंग्स होते हैं, वैसी ही एक बिल्डिंग थी जो कि प्राचीन रोम में बनी थी और वो एट्रुस्कन जो राजा थे उनके जो है शासन के दौरान बनी हुई थी। इस तरह रोम की सभ्यता से शुरू करके राजाशाही के अंत तक रोम का विविध क्षेत्रों में विकास हुआ। ठीक है, तो ये आज की पूरी बात हुई परिचय के बारे में, जिसके तहत हमने रोमन सभ्यता का परिचय लिया। अब आगे हमें देखना है कि रोमन सभ्यता कैसे फली फूली, फिर आगे चलकर रोमन सभ्यता का सुवर्ण युग कैसा हुआ, आगे रोमन सभ्यता में सरमुक्तियार जो युग था वो कैसे शुरू हुआ और कैसे उसमें से लोकतंत्र की स्थापना हुई। I hope you enjoy the lecture. हम लोग मिलेंगे अगले हाइपोथेसिस के लेक्चर में, इसी सभ्यता को कंटिन्यू करते हुए, इसी सभ्यता के अध्ययन को आगे बढ़ाते हुए। तब तक के लिए देखते रहिए growthmountupsc।